हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो आज मैं बनाऊँगी कच्चे आम से खट्टी मीठी चटनी। तो ये चटनी बहुत ही टेस्टी बनती है और इसको बनाना भी है बहुत ही आसान। तो क्या करेंगे, सबसे पहले कच्चे आम लेंगे, इसको छील करके साफ़ कर लेंगे और इसके बाद इसके छोटे छोटे पीस में कट कर लेंगे। तो देखिए मैंने ये कर लिया है पहले से ही। तो मैंने इनको छोटे छोटे पीसेस में कट किया है, ये देखिए। तो चलिए फिर अब बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले एक मसाला बनाकर तैयार करेंगे। तो इस चटनी को बनाने के लिए हमें चाहिए पंचफोरन मसाला। और सबसे पहले मैंने लिया इसमें दो साबुत लाल मिर्च। अब पंचफोरन मसाला बनाते हैं, उसके लिए लेंगे आधा छोटा चम्मच कलौंजी, इसको मगरैल भी बोलते हैं, आधा छोटा चम्मच मेथी दाना, एक छोटा चम्मच सौंफ, एक छोटा चम्मच जीरा। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच पीली सरसों। आपके पास अगर काली सरसों है तो वो भी डाल सकते हो। थोड़ी सी मैं इसमें हींग डालने वाली हूँ तड़के के लिए। अब गैस के ऊपर कढ़ाई रख दी, उसमें तेल डाल दिया सरसों का, तेल हो चुका है गरम, इसमें डाल दिया मैंने हींग। हींग को थोड़ा सा चटकने देंगे, इसके बाद सारे मसाले डाल देंगे, एक साथ ही डाल दीजिए। और कुछ एक मिनट तक हमें इसको अच्छे से भून लेना है। जब बढ़िया से मसालों में खुशबू आने लगे तब हम जो आम काट करके रखे थे वो इसमें ऐड कर देंगे। और इसके बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे मसालों में आम के साथ। और इसमें आप नमक डाल दीजिए और थोड़ी सी इसमें हल्दी डाल दीजिए, आधा छोटा चम्मच हल्दी। और नमक डाला है देखिए मैंने एक छोटा चम्मच, तो नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। और इसमें आधा छोटा चम्मच मैं इसमें हल्दी डाल रही हूँ, अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी देखिए। तो ये देखिए मैंने हल्दी डाल दिया है और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर देंगे। और इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप पानी। और पानी डाल करके इसको ढक देंगे करीब तीन से चार मिनट तक। जब आम अच्छे से गल जाएगा इसके बाद फिर हम इसको मिठास के लिए इसमें गुड़ डालने वाली हूँ। गुड़ और चीनी एक साथ दोनों में डाल रही हूँ और कितनी डाली है ये आगे मैं आपको बताऊँगी। तो देखिए करीब तीन से चार मिनट तक मैंने इसको धीमी आंच पर पका लिया है और आम बढ़िया से सॉफ्ट हो चुके हैं और ये बहुत ज़्यादा गलाना भी नहीं है। तो चलिए अब इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाल देते हैं। तो आधा छोटा चम्मच मैंने इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया है, इससे थोड़ा सा चटपटा सा भी फ्लेवर आएगा। और देखिए मिठास के लिए मैं इसमें डाली हूँ चार बड़े चम्मच चीनी है और आधा कप गुड़ है, तो ये मैं इसमें डाल रही हूँ। आप चाहो तो सिर्फ चीनी से भी बना सकते हो या फिर सिर्फ गुड़ भी डाल के बना सकते हो। तो ये देखिए मैंने इसमें दोनों चीज़ ऐड किया है। दोनों चीज़ ऐड करेंगे तो फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर देंगे और बस दो मिनट तक के लिए इसको और पका लेंगे। तो देखिए मैंने इसको एक मिनट के लिए ढक दिया था और ये देखिए जब एक मिनट के बाद मैंने इसको देखा है तो देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। कोई भी इसमें मैंने कलर नहीं ऐड किया और देखिए आप देख सकते हो कितनी अच्छी चटनी बनकर तैयार हो गई है दोस्तों।
और दोस्तों, ये कच्चे आम की launji बनकर तैयार हो गई है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और ये जल्दी ख़राब भी नहीं होती है। आप इसको एक महीने तक स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हो। तो देखिए, चलिए मैंने इसको बोल में निकाल लिया है। आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा आज का वीडियो आपको कैसा लगा है। फिर मिलेंगे दोस्तों नए वीडियो में। तब तक के लिए thanks for watching. Bye bye, take care.